हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त धनेश और आप देख रहे हैं krishak india Krishak bharat। दोस्तों, आज की इस video में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं जो मेरा नया अभी poultry shed बन रहा है उसको, और आने वाले video में मैं इस सेट का पूरा update आप लोगों को देते रहूँगा, क्योंकि बहुत सारे किसान साथी जो हैं किस तरह से सेट को बनाया जाता है, उसमें क्या-क्या सामान लगता है, वो सारे चीज़ के बारे में पूछते रहते हैं और कई जगह घूमते हैं, फार्मरों से संपर्क भी करते हैं। तो जो, जो पुराने किसान साथी हैं वो लोग नहीं भी बताते और कुछ जलनखोरी में भी नहीं बताते, तो कुछ जो है सेट के अंदर घुसने नहीं देते क्योंकि जो है इन्फेक्शन होने का डर होता है। तो इन्हीं सारी समस्याओं का समाधान करने के लिए मैं आप लोगों को इस सेट का पूरा शुरू से आखिरी तक के क्या-क्या चीज़ लगता है, कैसे उसमें खंभा जो है वो लगाया जाता है, किस तरह से उसमें उसका एस्बेस्टस का जो सीट है उसको लगाया जाता है, ड्रिंकर फीडर और टंकी किस तरह से सेट किया जाता है, किस तरह से उसका वायरिंग वगैरह होता है, ये सारी चीज़ों के बारे में मैं इस सेट में बताऊंगा जैसे जैसे ये बनते जाएगा। और ये देख सकते हैं, ये जो अभी जो सिर्फ गड्ढा का खुदाई का काम हुआ है। अगर आप सेट बना रहे हैं तो उसे जो है ईंट के खंभे से भी खड़ा कर सकते हैं और दूसरा तो इसमें जो लोहे का पाइप जो होता है उससे भी आप बना सकते हैं। लेकिन ये जो हमारा सेट है ये बन रहा है ईंट के खंभे का दोस्तों, और ये बन रहा है 250 फीट लंबा और चौड़ाई इसका अंदर में है, अंदर से अंदर है इसका 30 फीट। और ये जो खंभा के लिए जो गड्ढा खुदाई हम लोग किए हैं उसका जो डिस्टेंस है, दूरी है, एक खंभे से दूसरे खंभे की दूरी जो है वो है 10 फीट, 10 फीट का दूरी है, उसमें एक जो है खंभा लगेगा। और ये जो गड्ढा खुदाई का काम हो रहा है इसको हम लोग जो है मजदूर लगा करके खुदवा रहे हैं, हाथ से ही खुदवा रहे हैं। इसको आप जो है जेसीबी से भी खुदवा सकते हैं, लेकिन उसमें ये समस्या आएगी कि जो ये गड्ढा का जो चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा होगा जेसीबी में, और उसमें जो है आप जब इसमें मटेरियल डालेंगे, आप गिट्टी सीमेंट डालेंगे तो उसमें ज़्यादा मटेरियल लग जाएगा। तो इसलिए अगर आपके पास मज़दूर की व्यवस्था है तो आप हाथ से ही करवाएं, और नहीं तो नहीं है तो जेसीबी से भी करवा सकते हैं, उसमें ऐसी कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं दस दस फीट की जो है दूरी पर एक एक खंभा लगा हुआ है। और ये लास्ट छोर जो है लगभग मेरा तीसरा खेत जो है, छोटा छोटा खेत है, तो लास्ट जो खंभा है वो एक तीसरा नंबर का खेत है, उसमें आकर के पड़ा है एक खंभा लास्ट वाला, ये देख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद अगर हम चौड़ाई की बात करें तो 28 से 32 फीट का जो चौड़ा है वो होना चाहिए आपका सेट। अगर ज़्यादा चौड़ा हो गया तो फिर उसमें जो गैस बनता है अमोनिया गैस, वो नहीं निकल पाएगा और उसके लिए आपको कुछ ज़्यादा व्यवस्था करना पड़ेगा। वेंटिलेशन के लिए आपको उसमें एग्जॉस्ट फैन वगैरह लगाना पड़ेगा। तो उन सारी झंझटों से बचने के लिए आप इसमें जो है 30 फीट 32 फीट तक का चौड़ा रखें, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, आसानी से उसमें जो है गैस बाहर निकल जाता है। और कम चौड़ा करने से वही है, जो धूप है वो ज़्यादा पड़ेगा और प्लस हवा भी, ठंडा हवा भी ज़्यादा आपके मुर्गियों को पड़ेगा, जिससे बीमारी होने की चांसेस है। दोस्तों, शेड जो है वो पूर्व से पश्चिम दिशा में होना चाहिए, उसका लंबाई और चौड़ाई जो है उत्तर से दक्षिण में होना चाहिए। इसी तरह के शेड जो हैं हमारे देश में सक्सेस हैं। और अगर आप उत्तर से दक्षिण बनाते हैं और ज़्यादा लंबाई कर देते हैं तो उसमें धूप बहुत ज़्यादा तेज़ पड़ता है और जिससे आपके मुर्गियों को जो है गर्मी, हीट स्ट्रोक और बहुत सारी जो बीमारी है वो आ सकती है। इसके अलावा अगर आप इसको पूर्व से पश्चिम करते हैं तो ये पूरा अनुकूलित रहता है, धूप भी तेज़ नहीं पड़ता है, हवा भी और बारिश भी इसको एकदम डायरेक्टली आपके सेट के अंदर नहीं आता है। इसलिए पूर्व से पश्चिम दिशा की जो सेट है वही हमारे देश में सक्सेस है। और उत्तर से दक्षिण दिशा में अगर आप बनाते हैं तो उसको आपको छोटा बनाना पड़ेगा, यानी कि 30 फीट 40 फीट का सेट आपको बनाना पड़ेगा, तभी वो सक्सेस कर पाएगा। तो दोस्तों, ये तो थी जो गड्ढा खुदाई हुआ है हमारे सेट के लिए उसका वीडियो। और जैसे ही कुछ update होता है मैं आप लोगों को तुरंत वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा। और अगर आप भी poultryfarming करना चाहते हैं, poultry shed बनाने में इंटरेस्टेड हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करके हमसे जुड़ सकते हैं। और क्योंकि इसका जो पूरा सीरीज़ है वो आने वाला है, किस तरह से सेट बनाना है वो, तो उसका लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के video में बस इतना ही और मिलते हैं फिर अगली video में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।